हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ डिजनी की मूवी वन एंड ओनली आईवन जो की एक सच्ची गटना पर आधारित है इसमें हमें गुरीला आईवन की एडवेंचरस जर्नी देखेंगे उमीद करती हूँ आपको ये पसंद आईगी तो शुरू करने से पहले प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मूवी शुरू होती है 1973 से जहां हमें गुरीला आईवन को देखते हैं वो हमें अपनी स्टोरी सुनाता है कि कैसे वह और उसके कुछ दोस्त इस बिग टॉप मॉल में लोगों का मनुरंजन करते हैं उनका रिंग मास्टर एक मैक नाम का आदमी है जो इन सभी जानवरों को बहुत प्यार करता है आईवन के दोस्तों में से कुछ बहुत खास हैं जैसे हैंड रिटा एक बेसबॉल खेलने वाली मुर्गी फ्रैंकी एक सील मर्फी एक फायर ट्रक चलाने वाला रैबिट स्नीकर्स जो की मैक की पैट जूलिया रोज अपने पिता के साथ मौल में आती है और अपना सारा वक्त आईवन के साथ बिताती है एक दिन मैक की बातों से आईवन को पता चलता है कि उनकी शो से इतना पैसा नहीं आ रहा जिससे मैक ये मौल चला सके रात को वो स्टेला को कहता है कि जल्थी वो कुछ करेगा जिससे शो की पोपुलेरिटी बढ़ जाएगी और स्टेडा भी उसका साथ देने को तयार हो जाती है अगले दिन आइवन बहुत जोर लगाता है लेकिन देखता है कि अभी भी शो में बहुत कम लोग हैं मैक का सीक्योटी गाट कैस्टिलो बोग को पिंजर से बगानी की कोशिश करता है लेकिन आइवन को देखकर उसकी हिम्मत नहीं होती आगे जूलिया उसे कुछ क्रियोंस और एक पेपर देती है क्योंकि उसे लगता है कि शायद आइवन को ड्रॉइंग में बहुत इंटरस्ट है आइवन शीशे पर एक बीटल को देखता है और पेपर प एक बीटल बनाया है आइवन ये देखकर हैरान होता है कि जूलिया उसकी ड्रॉइंग को समझ सकती है काम कम होने की वज़ा से दीरे दीरे बाग की दुकान दा वो मौल छोड़कर जाने लगते हैं और मैक परिशान हो जाता है एक दिन उसे एक फोन आता है जिसे सुन कर वो बहुत एक्साइटीड होता है बॉब स्नीकर से मिलने जाता है जहां वो उसे बताती है कि आज का शोग कैंसिल हो चुका है क्योंकि एक नए आनिमल उनके बीच आने वाला है लेकिन बॉब को वो इसे सीग्रेट रखने को कहती है ताकि बाकी आनिमल्स को परिशानी ना हो ल मैक उसका नाम रूबी बताता है और उसे यकीन है कि वो इस शोग में नई जान डाल देगी आईवन रूबी से इरिटेट होने लगता है क्योंकि वो बहुत सवाल पूछती है अगले दिन शोग में मैक आईवन की परफॉर्मेंस को बीच में ही काट कर रूबी को मैक उसे चेक करता है और उसे दवाई देने को बोलता है रात को रूबी की जित करने पर स्टेला उसी अपनी स्टोरी सुनाती है कि कैसे जब वो एक छोटी बच्ची थी तो एक बड़े से गड़े में फस गई थी और वहां एक लड़की ने आकर उसकी मदद की थी वो बता रूबी डर जाती है और यह देखकर आईवन को उस पर तरस आता है वो उसका confidence बढ़ाने के लिए उसकी तारिफ करता है और रूबी बाहर जाकर एक बहतरी शो करती है रात को रूबी की request करने पर आईवन उसे अपनी स्टोरी सुनाता है वो बहुत छोटा था जब मैक और ह हैलन ने उसे adopt किया था उसने उनके साथ बहुत अच्छा वक्त बिताया और वो उसे एक बच्चे की तरह रखते थे लेकिन दीरे दीरे वो बड़ा होता गया और उसकी वज़ा से उनका काफी नुकसान होने लगा मैक को इससे कोई problem नहीं थी लेकिन हैलन उससे परिशान हो इस पिंजरे में बिता दे वो आईवन से उसे यहां से भगाने को बोलती है ताकि वो एक free life ची सके आईवन उसे promise करता है लेकिन देखता है कि स्टेला मर चुकी है मैक और बाकि सारे जानवर उसकी मोट से बहुत दुखी होते हैं आगे आईवन देखता है कि मैक जबरदस् पर्फर्म करना सिखा रहा है लेकिन वो बहुत ठकी हुई है रोजर और जूलिया भी उसे रोकने के कोशिश करते हैं लेकिन वो किसी की नहीं सुनता येद देखकर आईवन को बहुत गुस्सा आता है और वो रूबी को वहाँसे निकानने की थान लेता है वो बॉब को बत ड्रोइंग देख लेता है और उसे अपने शो के लिए एक नए आइडिया मिल जाता है वो सब जगा एडविटाइज करता है कि आईवन पेंटिंग बनाने लगा है और यह सुनकर उसके शो में लोगों के भी लग जाती है शो में मैक के बहुत कहने पर भी आईवन कुछ ड्रोण नहीं करता और वहाँ से चला जाता है उसके मन में तो बस टेला के किये वादे को पूरा करने की चिंता है मैक उसे समझाने की कोशिश करता है लेकिन उसे वहाँ बॉब दिख जाता है वो केस्टेलो से उसे तुरंट बाहार निकालने को कहता है नहीं तो वो उसे नोक्री से निकाल देगा ये सुनकर आईवन एक प्लैन बनाता है और खुद बॉब को केस्टेलो के पास बेजता है बोब उसे अपने पीछे लगा कर आईवन के पिंजरे तक ले आता है और कैस्टेलो देखता है कि आईवन सो रहा है वो लोग खोल कर अंदर आता है और तबी आईवन उसके पीछे आखड़ा होता है उसे देखकर कैस्टेलो बहोश हो जाता है और आईवन उसकी चाबी की मद से सबी जानवरों को बाहर निकाल लेता है रूबी के पूशने पर वो बताता है कि वो सब लोग एक फ्री लाइप जीने जा रहे हैं स्नीकर आने से मना करती है क्यूंकि वो बाहर जादा देर तक नहीं टिक पाईगी वो सब लोग मेन गेट तक आते हैं और आईवन उसे गाड़ी से बाल बाल बचाता है यहीं एक गाड़ी वाला आदमी उन सब जानवरों को जंगल में जाते हुए देख लेता है जंगल में आकर वो सब बहुत खुश होते हैं और मस्ती करने लगते हैं लेकिन उनकी यह खुशी जादा देर तक नहीं रहती क्यूंकि आईवन देखता है कि यह कोई जंगल नहीं बलकि एक चोटा सा पार्क था जो चारो तरफ से शेर से गिरा हुआ है तब ही उन्हें डूनता हुआ मैक वहाँ आ जाता है और आईवन को समझाता है कि इस तरह से वो रूबी और बाकी जानवरों को खत्रे में डाल रहा है आईवन उसकी बास समझ जाता है और वो सब लोग वापस मॉल में आ जाते हैं मैग कैस्टिलो को निकाल देता है और रोजर से कहता है कि इस बात को सीक्रेट रखना होगा नहीं तो लोग उनका ये शो हमेशा के लिए बंद करा देंगे। आइवन रूबी से माफी मांगता है क्यूंकि वो अपना वादा पूरा नहीं कर पाया। रूबी उससे असली जंगल के बारे में पूछती है और तब आइवन उसे अपने बच्पन के बारे में बताता है जब इनसानों ने उसे पकड़ा था वो अपनी फैमली के साथ खुशी-खुशी जंगल में रहता था और उसे कीचर से पेंटिंग बनाना बहुत पसंद था उ लेकिन वो उनकी बातों पर बिल्कुल ध्यान नहीं देता था उसका सारा टाइम या तो ड्रोइंग करने में जाता था या फिर अपनी बहन टैक के साथ खेलने में एक दिन जंगल में कुछ हंटर आए और उसके पिता ने उसे बचाने की बहुत कोशिश की लेकिन एंड में हंटर ने उसके पिता को मार डाला और उसे पकर कर शहर ले आए जहां से मैक ने उसे अडॉप्ट कर लिया यह सुनकर बोब इंसानों को शैतान बोलता है लेकिन रूबी कहती है कि सारे इंसान बुरे नहीं होते क्योंकि बच्पन में स्टेला को भी एक लड़की नहीं बच जाया था और जूलिया भी उनका बहुत ध्यान रखती है अगले दिन जूलिया आईवन को कुछ कलर्स देती है और उसे अपनी बनाई ड्रोइंग दिखाती है वो कहती है कि उसे पता है कि आईवन एक आर्टिस्ट है जो अपनी ड्रोइंग से अपनी फिलिंग शेयर करता ह उसके जाने के बाद I1 को अचाने के एक आईडिया आता है और वो जूलिया के दिये कलर से एक पेंटिंग बनाना शुरू करता है अगले दिन मैक एक बार फिर शो शुरू करता है जहां एक रिपोर्टर उसे जानवरों के भागने के बारे में पूछती है वो कहता है कि यहां सब ठीक है और उसे अपने शो की recording करने के लिए invite करता है जूलिया अपने पिता की जगा लाइटिंग में help करती है एक एकर करके सबी जानवर अपनी performance देते हैं और end में आईवन की बारी आती है जैसे ही परदा हटता है वहाँ रिपोर्टर और सबी लोग हैरान रह जाते हैं मैग भी मुड़कर देखता है कि आईवन एक जंगल की पेंटिंग बनाई है जूलिया समझ जाती है और अपने पिता को बताती है कि आईवन यहाँ से निकल कर जंगल में जाना चाता है लेकिन जोर्ज उसे कहता है कि वो इसमें उसकी कोई हेल्प नहीं कर सकता तब जूलिया उस रिपोर्टर से मदद मांगती है और देखते ही देखते ये खबर हर जगा फैल जाती है लोग मोल के आगे प्रोटेस्ट करते हैं कि जानवरों को आजाद किया जाए और आईवन उसे अपना एक टोई गिफ्ट में देता है एंड में मैक भी उससे मिलने आता है और आईवन को अपनी और उसकी एक तस्वीर दिखाता है आईवन भी उसे अलविधा कहकर अपनी नई लाइफ की और आगे बढ़ जाता है आगे वो एक कमरे में उठता है और चारो तरफ दिवारे देखकर अग्रेसिव हो जाता है तब ही एक डोक्टर आकर उसे बताती है कि वो या नहीं बलकी कहीं और रहने वाला है वो एक शटर उठाती है और आइवन देखता है कि एक हरावरा जंगल उसके सामने है पता चलता है कि एटलांटा जू है जहां जानवरों को उनकी नैचुरल जगा रखने का पूरा इंतजाम है आइवन वहाँ अपने ही जैसे और भी कई गुरिलास को देखता है और भाग कर एक पेट पर चड़ जाता है वहाँ दूर उसे कुछ हातियों का जूंड दिखाई देता है और वो देखता है कि रूबी भी वहाँ अपने सातियों के साथ खेल रही है आखिर उसने स्टेला को दिया अपना वादा पूरा कर लिया और अब वो रूबी का भी ध्यान रख सकता है तो दोस्तो ये मूवी असल में एक आइवन नाम के रियल गोरिला पर बेजड है जिसे पेंटिंग करने का बहुत शोक था उसने भी अपनी लाइफ के कही साल ऐसे ही बंद पिंजरों में गुजारे लेकिन आखिर में वो अपनी सही जगा पहुँच गया इजी के साथ मैं ये मूवी खतम करती हूँ अगर आपको ये पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू